हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही चटपटा स्पाइसी सा मटर का अचार। तो चलो बनाते हैं। सबसे पहले मैंने एक फ्राई पैन लिया, उसके अंदर डाली पचास ग्राम के करीब सौंफ, एक बड़ा चम्मच डाला मैंने काली सरसों, एक चम्मच डाली मैंने इसमें पीली सरसों, एक चम्मच डाला मैंने इसके अंदर बड़ा चम्मच भर के डाला ज़ीरा, एक चम्मच डाला मैंने छोटे चम्मच के बराबर आपको इसके अंदर डालना है मेथी दाना, साथ में डालना थोड़ा सा खटाई और एक चम्मच डालना इसके अंदर साथ में आपको साबुत काली मिर्च और थोड़ी सी डालनी है अजवाइन एक चम्मच के बराबर। और ये सब डालने के बाद आपको इसे अच्छे से रोस्ट कर लेना है। आपको तेज़ रोस्ट नहीं करना, मतलब इतना ज़्यादा नहीं कर लेना कि इसका कलर चेंज हो जाए, बस इतना करना जो इसके अंदर थोड़ी सी नमी हो वो ख़त्म हो जाए, तो एकदम खुश्क हो जाए। फिर दूसरा मैंने एक फ्राई पैन लिया, उसके अंदर डाला ऑयल। ऑयल ज़रूरत के हिसाब से डलता है। मैंने लिया था तकरीबन 400 ग्राम के करीब ऑयल। और ऑयल डालने के बाद मैंने फ्राई पैन को गैस ऑन कर दिया और इसको गर्म करने के लिए रख दिया। जब ये गर्म हो गया तो मैंने गैस ऑफ करके इसे तेल को दूसरी तरफ रख दिया ठंडा होने के लिए। फिर मैंने ली मटर, मटर को अच्छे से धोकर मैंने रख दिया था। फिर मैंने एक बड़े बर्तन के अंदर थोड़ा सा पानी डाला। जब वो पानी हल्का सा गर्म हो गया तब मैंने इसके अंदर मटर डाल दी। मटर हमें गला लेनी है थोड़ी सी, बस तकरीबन फिफ्टी परसेंट के करीब। जब मटर हमारी थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए तब आपको उसको छान लेना है अच्छे से। आप चाहे तो उसके ऊपर ठंडे पानी के अंदर भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने तो खाली ऐसे ही रहने दिया था, उसको छान के रख दिया था। ये देखिए, जब मटर ठंडी हो गई तब मैंने उसे एक बाउल में पलटा और ये देखिए जो मसाले मैंने बनाए थे वो मसाले इसके अंदर डाले। जो मैंने रोस्ट किया था उसको मैंने अच्छा सा दरदरा कूट लिया था। फिर मैंने डाली एक चम्मच, बड़े चम्मच भर के इसमें हल्दी, एक चम्मच डाली मैंने इसमें खटाई और थोड़ा सा डाला काला नमक जायके के हिसाब से, एक बड़ी चम्मच के करीब डाला मैंने इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा डाला मैंने इसके अंदर ये गरम मसाले का पाउडर। और ये सब डालने के बाद मैंने अच्छे से इसको चला दिया। और हाँ, साथ में डाली मैंने आधे चम्मच के करीब हींग। हींग अचार की शेल्फ लाइफ को बढ़ा देता है और जायका भी बहुत अच्छा आता है। और ये सब डालने के बाद पहले मैंने चम्मच की हेल्प से अच्छे से इसको मिला दिया। फिर इसके अंदर डाली मैंने ये थोड़ा सा सिरका। सिरका से भी अचार ख़राब नहीं होता और काफ़ी दिन तक चलता है। आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप वाला सिरका डाल दीजिएगा। मेरे पास तो ये गाँव का जो जामुन का सिरका आता है वो वाला था, मैंने वही ऐड किया। सिरका था तकरीबन मेरे पचास एम एल के करीब जो मैंने इसके अंदर ऐड किया। और ये डालने के बाद मैंने अच्छे से चम्मच की हेल्प से अच्छे से इसको मिला दिया। आप हाथ से भी मिला सकते हो, लेकिन हाथ सूखे होने चाहिए और मिर्चें लगने लगती हैं फिर हाथ में। इसे मैंने चम्मच की हेल्प से मिलाया। फिर इसके अंदर जो मैंने ऑयल गर्म करा था वो भी ठंडा हो चुका था। आपको ऑयल बिल्कुल ठंडा कर देना है बिल्कुल, तब जाकर इसके अंदर गुनगुना भी नहीं रखना है, बिल्कुल ठंडा ऑयल आपको इसके अंदर ऐड करना और अच्छे से मिला देना है। जब ये अच्छे से मिल जाए तब आप एक कांच का मर्तबान ले लीजिए, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, लेकिन ये याद रखिए वो सूखा और साफ होना चाहिए। फिर मैंने सारा अचार इसके अंदर पलट दिया।
ये देखिए। फिर आपको इसे या तो किसी मलमल के या सूती कपड़े से मतलब इसको ढक के रख दीजिए, इसका ढक्कन लगाकर आपको रख देना उसे धूप में दो से तीन दिन। और ये देखिए, दो से तीन दिन बाद तैयार हो गया हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी खट्टा सा स्पाइसी वाला मटर का अचार, जो खाने में सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। आप इसे पराठे के साथ खाइए, चावल के साथ, जैसे भी मर्ज़ी चाहे खाइए या बच्चों के टिफ़िन में रखिए। ये सच में खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी था और ईजी भी था बनाना। आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया।